दोस्तों भाषा सिक्षन के Employment News वाले सिक्षन में आपका बुनाया स्वागत है। आज की जो धुमागेदार खबर है या आज की जो विशेस खबर है वह खबर है ESIC और EPFO में जुनियर ट्रांस्लेशन आफिसर की परिशा का विग्यापन UPSC ने दिया था ESIC का कुछ दिन पहले आया था और EPFO का भी चल रहा है अभी कल ही UPSC ने अगोशना किये एक Addendum निकाला है और उसमें बता है कि ये दोनों परिच्छा है Combined मतलब एक साथ होगी आए देखते है Addendum क्या है ये देखे UPSC का वेबसाइट यहां लिखा हुआ है साम में लोग सेवा आयो यूनियन पप्लिक सर्विस कमिशन इसमें देखे लिखे What's New इहां लिखा हुआ है What's New में यह सारा करा लेकि Addendum Notice 86 Post of Junior Translation Officer in EPFO Ministry of Labor and Employment इसी तरह से ESIC वाले में यहां यह डॉक्मेंट में आप जाएंगे क्योंकि देखे कई बार क्या लगता है कुछ सुचना है दी जाती है तो लोगों को कई बार लगता है या कुछ लोग फेक न्यूज भी बना देते हैं तो इसलिए एक्शुल वेबसाइट से देखना ज्यादा हित्का रहता है आप कभी भी अगर कोई information मिले कोई सुचना मिले तो मैं हमेशा सला जेता हूँ कि आप उसको सही और authentic website से देखे तो देखिए इसमें है क्या हम आगी बढ़ता है Union Public Service Commission Addendum Notice to Candidate मतलब जो पहने सूचना आई थी उसमें यह सूचना हो जो रही है Reference Union Public Service Commission Advertisement Number यह ही पॉप्रिश्ट रॉप्रिश्ट नंबर यह आईटम नंबर 11 with closing date of submission of online application यह है दो दो है यह आयखा है रेक्रूट्मेंट और 76 किसमें ESIC में यह vacancy आई थी और इसके बाद फिर इन्होंने आगे लिखा है ति the commission इसके बाद इन्होंने इसका भी लिखा है इसके बाद the commission had decided to conduct an offline pen and paper exam यहां देखी pen and paper exam जब इन्होंने तैय किया है कब करेंगे 28 2023 को रलीवार afternoon session में करेंगे यह date आप अभी से अपने mobile में या calendar में mark करके रख लिए जिन लोगों में ESIC और EPFO की परिक्षा का फॉर्म बनाया उनकी परिक्षा होगी 20 अगस्त होगी परिक्षा की पद्धधीन हमने इंदे मेंने काया परिक्षा की अवह ही 2 गंडे होगी पता अधित्तम 300 मतलब जो पेपर होगा वह 300 नमरता होगा परिक्षा में बहु पिकल्पी मतलब multiple choice questions होगे वस्तुर निस्त मतलब objective question होगे मार्जन के होगा लेती होगा ज्यान रहे हैं आप अगर परिक्षा अग्रेजी में लिखने के उत्सुक है तो आपको इल्या सुरिदा नहीं दी जाएगी इसके बाद गरत उत्तरों के लिए रेनागमार पठा negative marking है कितना है एक तिहाई अंग काट दिये जाएगे आपको इसमें बात करेंगे परिक्षा के इंदर लिखा हुआ है आगे देखते इसमें क्या लिखने कि परिक्षा के अंदर लिखा हुआ है अरंदावार, भुपाल, चंडीगर, पिशापपड़, नमेग, दो, तीन, चाथ, पाँच, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यादा, भारत, देना, चोड़, पंदरा जगर यह परिक्षा आयो जुद होगी और इसमें हमारा कलगत्ता भी है कलगत्ता में 8-6 दिया गया है अपने जो केंदर माना था उसके अंसाख शाहिद केंदर में जाए अब इसमें हैं बात करेंगे परिक्षा के लिए इन्होंने सिरिबस क्या रखता है सबसे पहले सिरिबस में लिखा हो गया है कि संग की राजवासा नीती संवधानी प्रावधान और राश्पती की आदेश 1907 राजवासा संकर 1968 डेवन से आप लोगों से पूछते रहें कि इसमें क्या है आप लोगोंने यह आशा की थी कि यह सिर्फ इंट्रूव बेश्ट होगा कि इसमें अगर हमें आविदन अधिक आता है तो हम इसमें साक्षातकार के अलावा लिखित परिक्षा भी लेगिन मतलब पहले लिखित उसमें क्वालिफाई करेंगे तो आपका साक्षातकार अर्था इंट्रूवी होगा आगे बढ़ते हमों देखिए अब नियम अधिनियम की जो कान ही है उसमें क्या गया देखते हैं अधिनियम नियम वासिक राजमासा कारेक्टरम मित्रों इसके लिए अगर आपको समय मिले तो किसी मित्र से अभी ESIC की सहाय की दे सकता असिस्टन डिरेक्टर के लिए परिच आपको बता देता हूं देखिए मेरा एक ब्लॉग है गली-कुच्षा.blogspot.com इस वेबसेट पर आप्ट आएंगे तो राजबाशा से संब्देटर चैक को आपके लेफ्ट और राइब में तुमाम समक्रिया है राजबाशा से संब्देटर धेरों जानकाली आपको जाए आपको वहां से डाउलोड कर दीजे, पढ़ सकते हैं वहां से, अब इसमें पूछा है राश मासा और राई भाषा, उपर है समितियां योजनाएं, हिंदी के समर्दन हैं, तो कारवरत, संदारी संस्थाएं, सब उसे मिल जाएगा, हिंदी भाषा के वं सहितिता विकास, आप उनमें से कोई एकिताब जो प्रसंद रहें, देवनागरी लिपी का इतिहास एवं विकास या भी मत्रपूर अध्याय होगा, इसके उपर भी आपको वही एक्साइट मिल जाएगे, इंदी भाषा एवं सहितिके विकास में, देवनागरी लिपी एवं अनवात का पुझा जाता है, हिंदी से अग्रेजी और अंगरी से हिंदी नवाल, वाख्यांस और पालिभाशिक श्रदा होगी, यभी रहें दिखी अनवाल आश्य रहेंगा, अनवाल पर मैंने 2-3 लाइव सब तर गया है अगर आप लोग इच्छा होगी तो और दो चार लाइव सब कर लेंगे, और हिंदी से संबंदि आईटी तूल्स इसके ऊपर लेगे चार पाच वीडियो में अगर आप देख लेंगे तो आदा काम हो जाएगा, गवर्नेंस में हिंदी, ये सब पिछली बार जो जो असिस्टन डायक्टर का सिरे पर सिरे पर सिरे पर सिरे पर सिरू रह काल लेंटर भोगर दे दिया जाएगा और 70 इंटू 25 का विडेज दिया जाएगा, मतलब अगर आप 300 नूमबर का टूटल है, तो 300 नूमबर में से 75 पर सिरे तो 25 आप मांगे चलिए, इसका होगा, और 25 मांगे चलिए 25 मतलब ये इंटर्व्यू होगा और ये आपका रिडे इसमे जनरल और एमरेश् mono गडेजरी के आप में है, तो आपको पचास से अधिक लाना है, कॉलिफाइ करने के लिए, अगर आप OBC में हैं तो आपको 20 से उपने लेणा है, सिर्फ क्वालिफाइ करने के लिए इन दिलिए सिर्फ कौनिफाइब करने के लिए और अगर पीड़री है चाहे किसी भी कोटे में हो तो उसमें 40 से अर्था सिर्फ और पीड़र कोडी के लिए 40 चाहिए बागी जनलर एड़री के लिए 50 और 25 चाहिए अगर इस नोटिफिकेशन की बात करें तो इसके अमजार आप तयारी कर सकते हैं तयारी के लिए क्या करें कैसे करें बीच बीच में मैंने सला दिया है और मैं एक स्पेसल सेसंट रखने जा रहा हूं जिन मित्रों की इच्छा है जोइन कर सकते हैं स्पेसल सेसंग वारे मैं आपको अलक्सी जान करेंगे दिजाएंगे मारे टेलिग्राम मंच पर एक चीज़ और महां बता दो देखिए जैसे वेकंसी कि आप बात करते हैं तो जैसे इसमें चीहत्तर वेकंसी है यहां चीहत्तर लिखा हुआ है और चौरासी एसाइसी की है तो आप उतने पज यह लोग चुन करके भेज देंगे मंद्राने फिर अपना ही सापस हो सकता है लोगों को इधर और बाठ दे या फिर यह अलग अलग विम्हापों को ते ले तो ऐसा भी हो सकता है कि किसी वेकंसी दोनों संस्थाओं में रहे हो भी सकता है गाजमी है तो अर आट्रिवु के लिए यह लोग क्या करते हैं या फिर निच्टू सिक्स की रिच्टी वे लेकिन या ध्यान रहे है कि इसकी नियूकती प्रकरिया भौत ज़दी खतम कर देगे क्यों कि असिस्ट्सट्चम्टर काहिओं हो ने बहुत ज़दी खतम कर के विवागों को दे आपके चर्चा में फिर इसकी बियारी से समझे बाते करें, तब तक के लिए नमस्काल, जैहिए।